Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत सुंदर स्वेटर का डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये देखिए, लुक वाइज काफ़ी सुंदर लग रहा है और बनाने में भी काफ़ी इजी है। इस डिज़ाइन को डालने के लिए हमें एट के मल्टीपल पे फंदे लेने हैं और दो फंदे एक्स्ट्रा लेने हैं, तो ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन हमारा सेट हो जाएगा। और ये सिक्सटीन रोज़ का रिपीट पैटर्न है और बहुत सुंदर पैटर्न है, तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे Lady Cardigan में, baby dresses में, Gents Sweaters में और baby cap में अप्लाई कर सकते हैं। सभी में काफ़ी सुंदर लगता है। और देखिए इस तरीके का दिख रहा है और बैक साइड से भी देखिए इस तरीके का ही है। रिवर्सिबल स्वेटर भी आप इसका बना के रेडी कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे उल्टा बुना हुआ दिख रहा है आपको, राइट साइड से सीधा बुना हुआ दिख रहा है। तो ये काफ़ी सुंदर डिज़ाइन है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको इस पार्ट में बना के दिखाऊंगी। यहाँ पे मैंने एटीन फंदे डाले हैं, आठ के मल्टीपल पे फंदे डाले हैं सोलह और प्लस टू तो अठारह फंदे मैंने इसमें डाले हैं, एटीन फंदे मैंने इसमें डाले हैं। ठीक है, तो आप देखिए रो वन है, रो वन राइट साइड से बॉर्डर के बाद है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, रो वन को राइट साइड से इस तरीके से सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैंने काफ़ी सुंदर स्वेटर्स के डिज़ाइन, baby cap के design, बेबी सॉक्स के design, लेडी सॉक्स के design, जेंट्स सॉक्स के design और, और मफलर के design डाले हुए हैं। तो एक बार आप ज़रूर मेरे प्लेलिस्ट को चेक कीजिएगा। बहुत ईजी तरीके से मैंने ये सभी बनाना बताया है। ये देखिए रो वन राइट साइड से, अब देखिए बैक साइड है, रो टू है। तो देखिए रो टू को हमें क्या करना है, बैक साइड से ये एच का फंदा आप चाहे तो उतार लीजिए, मैं इसे बुन के ले रही हूँ। तो देखिए रो टू को हम बैक साइड से उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। देखिए friends, row two back side से कंप्लीट हो गई है। अब देखिए राइट साइड है और रो थर्ड है, तो रो थर्ड को भी हमें क्या करना है, राइट साइड से सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करना है। देखिए friends, row third right side से सीधा बुनते हुए कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है, रो फोर्थ है, तो रो फोर्थ को हमें क्या करना है, बैक साइड से इस तरीके से उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। तो बिल्कुल सिंपल डिज़ाइन है। देखिए friends, row fourth back side से उल्टा बुनते हुए कंप्लीट हो गई है। अब देखिए रो फिफ्थ है राइट साइड से, तो देखिए रो फिफ्थ को हमें क्या करना है, राइट साइड से इस तरीके से सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स, रो फिफ्थ हमारी राइट साइड से सीधा बुनते हुए कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है और रो सिक्स है। देखिए रो सिक्स को हमें क्या करना है, बैक साइड से उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स, रो सिक्स हमारी बैक साइड से उल्टा बुनते हुए कंप्लीट हो गई है। देखिए फ्रेंड्स, सिक्स्थ रो तक तो राइट साइड से सीधा, बैक साइड से उल्टा था। अब सेवन्थ और एट्थ रो आपको ध्यान से देखनी है। देखिए अब राइट साइड है और सेवन्थ रो है, तो सेवन्थ रो में हमें क्या करना है, सबसे पहले एक एच का फंदा बुनेंगे सीधा, उसके बाद हम एक फंदा बुन लेंगे ऐसे सीधा, ठीक है। अब देखिए हमें यहाँ से काउंट करना है। ये देखिए ध्यान से देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः और सात। देखिए ये सात फंदे हैं। इन सात फंदों में जो सेंटर वाला फंदा है, देखिए तीन फंदे इधर हो गए, तीन फंदे इधर, जो बीच वाला फंदा है इस वाले फंदे से हमें क्या करना है, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच और छः, छठा जो होल आपको दिख रहा है इसमें आप ऐसे सिलाई डालेंगे। यहाँ से आप इस तरीके से एक फंदा डालेंगे और इसे आप ऐसे खींच लेंगे और आपको इसको इतना लंबा खींचना है, देखिए इतना है, ऐसे खींचेंगे, ठीक है। ये हो गया। जैसे ये खींच गया उसके बाद हम क्या करेंगे, एक फंदा बुनेंगे यहाँ से। ये देखिए एक फंदा हमने बुन लिया। अब देखिए इसी होल से हमें क्या करना है, एक फंदा और निकालना है ऐसे। ये देखिए इस तरीके से लंबा खींचेंगे इसे थोड़ा सा, फिर उसके बाद सेकंड नंबर का फंदा बुनेंगे ऐसे, ठीक है। फिर से इसी होल से हम थर्ड नंबर का फंदा निकालेंगे ऐसे, उसके बाद थर्ड नंबर का यहाँ से फंदा बुनेंगे ऐसे। फिर इसी होल से हम फोर्थ नंबर का फंदा निकालेंगे ऐसे, फिर यहाँ पे से फोर्थ नंबर का फंदा बुनेंगे ऐसे। इसी होल से हम फिफ्थ नंबर का फंदा निकालेंगे ऐसे और इसे आप थोड़ा ढीला निकालेंगे ऐसे, ठीक है। फिफ्थ नंबर का फंदा बुनेंगे ऐसे। अब इसी होल से हम सिक्स नंबर का फंदा निकालेंगे ऐसे, ये देखिए सिक्स नंबर का फंदा बुनेंगे ऐसे। तो देखिए फ्रेंड्स मैं आपको काउंट करके दिखाती हूँ। ये देखिए एक, मैं दोनों को साथ गिनूंगी, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, ठीक है। तो ये छः फंदे हमने यहाँ से निकाल लिए हैं। अब देखिए बीच में हमारे दो फंदों का गैप है, तो दो फंदे हम बीच में सीधे बुन लेंगे, एक और दो, दो फंदे सीधे बुन लिए। अब फिर से हमें ये डिज़ाइन निकालना है। अब यहाँ से हम काउंट करेंगे तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात फंदे हैं। तो जो सेंटर वाला फंदा है, तीन फंदे इधर हैं, तीन फंदे इधर हैं। सेंटर वाले फंदे के छः होल नीचे जाएंगे हम, सिक्स वाले होल में डालेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच और छः। देखिए छठे होल में ऐसे सिलाई डालेंगे, यहाँ से एक फंदा निकालेंगे ऐसे, और ये देखिए इस तरीके से खींचेंगे, इसे हमें इतना लंबा खींचना है, ठीक है, ऐसे। फिर पहले नंबर का हम फंदा बुन लेंगे ऐसे। फिर इसी होल से हम दूसरे नंबर का फंदा निकालेंगे ऐसे, ये देखिए इसे आप लंबा ही खींचिएगा। फिर दूसरे नंबर का फंदा बुनेंगे ऐसे, ये देखिए। फिर इसी होल से हम तीसरे नंबर का फंदा बुनेंगे ऐसे, ये देखिए थोड़ा ढीला निकालेंगे। फिर तीसरे नंबर का फंदा बुनेंगे ऐसे। फिर देखिए इसी होल से हमें क्या करना है, चौथे नंबर का फंदा निकालना है ऐसे, ये देखिए। फिर हम चौथा नंबर का फंदा बुनेंगे ऐसे। फिर पांचवें नंबर का फंदा इस तरीके से निकालेंगे, फिर हम पांचवें नंबर का फंदा बुनेंगे ऐसे।
फिर देखिए इसी होल से हम छठे नंबर का फंदा निकालेंगे ऐसे। ये देखिए इसे आप ज़रूर ढीला कीजिएगा, बस इक्वल करना है आपको इनको, ऐसे खींचेंगे तो इक्वल हो जाएंगे। और फिर छठे नंबर का फंदा हम बुनेंगे ऐसे। देखिए जैसे शुरू में एक फंदा था हमारे, लास्ट में भी एक फंदा है, इसे सीधा बुन लेंगे। एच का फंदा है, इसे हम राइट साइड से सीधा बुन लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हो गया। ये हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है और एट्थ रो है। देखिए एट्थ रो में हम क्या करेंगे, ये देखिए एच का फंदा उल्टा बुन लेंगे। उसके बाद जो एक फंदा हमारा था साइड में उसे भी हम उल्टा बुन लेंगे ऐसे। अब हमें क्या करना है, धागा बैक साइड करना है। ठीक, अब देखिए हमें क्या करना है, ये बुना हुआ और जो नीचे से निकाला था ये दो फंदों को इस तरीके से बैक साइड को, ये देखिए दो का एक करेंगे ऐसे। फिर से ये बुना हुआ और ये निकाला हुआ, देखिए दो दो जोड़े में फंदे हैं तो इन्हें हम दो का एक करते हुए जाएंगे। देखिए दो फंदे हो गए, फिर से ये और ये, ये देखिए ये दो, तीन फंदे हो गए, फिर ये दो फंदे, चार फंदे, देखिए आपको ऑटोमेटिकली दिख जाएंगे ये दो फंदे बैक साइड को, पांच फंदे, फिर ये दो फंदे बैक साइड को, छः फंदे। तो देखिए छः फंदे हमारे हो गए। अब इसे हल्का सा आप ऐसे खींच लेंगे तो ये फंदे बिल्कुल यहाँ पे फिक्स हो जाएंगे। उसके बाद धागा आगे करेंगे, जो दो फंदे हमारे बीच में थे गैप में, इन दो को हम उल्टा बुन लेंगे ऐसे, ठीक है। फिर से धागा बैक करेंगे, फिर से हमें क्या करना है, देखिए ये एक, अ, बुना हुआ और एक ये निकाला हुआ, ये देखिए इन दो का बैक साइड को एक करेंगे, फिर से एक बुना हुआ और एक निकाला हुआ, ये देखिए इन दो का एक करेंगे। तो आप देखिए फिर से ये बुना हुआ और ये निकाला हुआ, ठीक है, ये दो का एक करेंगे, ये तीन फंदे हो गए। फिर से बुना हुआ और ये नीचे से निकाला हुआ, ये चार फंदे हो गए। फिर से ये बुना हुआ और ये निकाला हुआ, पांच फंदे हो गए। फिर से ये बुना हुआ और ये निकाला हुआ, छः फंदे हो गए। तो देखिए छः फंदे हमने बुन लिए हैं। उसके बाद धागा आगे करेंगे, साइड में जो एक फंदा उल्टा था वो हम उल्टा बुन लेंगे ऐसे, और एच का फंदा बैक साइड है तो हम इसे उल्टा बुन लेंगे ऐसे। देखिए फ्रेंड्स ये एट्थ रो कंप्लीट हो गई है और ये हाफ डिज़ाइन हमारा बनके रेडी हो गया है। अब हमें क्या करना है, जो डिज़ाइन है इसकी हमें जगह चेंज करनी है। तो देखिए अब हमारा जो डिज़ाइन है यहाँ पे आएगा, ठीक है, क्योंकि देखिए मैंने कम फंदे डाले हैं तो मेरा यहाँ पे एक ही डिज़ाइन आएगा। जब आप पूरा प्रोजेक्ट बनाएंगे तो फिर आपका ये देखिए इस तरीके से डिज़ाइन आएगा, ये देखिए, ठीक है। मैंने आपको इतना ही बताया है तो मैं एक ही डिज़ाइन आपको दिखाऊंगी कि कैसे इसे ऊपर बनाना है। तो अब देखिए हमें क्या करना है। देखिए फ्रेंड्स अब हमारी नाइन्थ रो आ गई है। नाइन्थ रो को हम क्या करेंगे, इस तरीके से सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए अगर आपको ये फंदे थोड़े टाइट लग रहे हैं तो आप इस तरीके से हल्का सा इन्हें ढीला करके फिर सीधा सीधा बुन लीजिएगा। देखिए एक ही लाइन में आपको थोड़ा टाइट लग सकते हैं तो आप इस तरीके से बुन लीजिएगा। ये देखिए हल्का सा ढीला करके फिर यहाँ से बुनेंगे तो ये रो को हम राइट साइड से सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, नाइन्थ रो हमारी राइट साइड से सीधा बुनते हुए कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है और टेंथ रो है, तो टेंथ रो को हमें क्या करना है, बैक साइड से उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स, टेंथ रो हमारी बैक साइड से उल्टा बुनते हुए कंप्लीट हो गई है। अब देखिए राइट साइड है और इलेवेंथ रो है। देखिए इलेवेंथ रो को हमें क्या करना है, राइट साइड से सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स, इलेवेंथ रो हमारी राइट साइड से सीधा बुनते हुए कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है और ये हमारी ट्वेल्व रो है, तो ट्वेल्व रो को हमें बैक साइड से उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स, ट्वेल्व रो हमारी बैक साइड से उल्टा बुनते हुए कंप्लीट हो गई है। अब देखिए राइट साइड है और थर्टीन्थ रो है, थर्टीन्थ रो को हमें क्या करना है, राइट साइड से सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स, तेरहवीं लाइन हमारी राइट साइड से सीधा बुनते हुए कंप्लीट हो गई है। अब देखिए चौदहवीं लाइन है, फोर्टीन्थ रो बैक साइड से, तो इसे हम बैक साइड से उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, फोर्टीन्थ रो हमारी बैक साइड से उल्टा बुनते हुए कंप्लीट हो गई है। अब देखिए फिफ्टींथ रो आ गई है और फिफ्टींथ रो में हमारा डिज़ाइन आएगा। तो दे-, देखिए डिज़ाइन हमें कैसे निकालना है और कहाँ पे निकालना है ये मैं आपको दिखाऊंगी। देखिए सबसे पहले एज का फंदा बुनना है। ये देखिए ये फिफ्टींथ रो है हमारी। उसके बाद एक फंदा, देखिए अब यहाँ से हमें काउंट करना है। देखिए एक फंदा हमने पहले सीधा बुन लिया है, उसके बाद ये डिज़ाइन अब हमारा कहाँ पे आएगा, ये सेंटर में, ठीक है, यहाँ पे आएगा। तो पहले हमें क्या करना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आएगा ये डिज़ाइन हमारा, इसके बीच में आएगा, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, ये चार फंदे सीधे बुन लेंगे, ये छः फंदे बुनेंगे। देखिए अगर आप एच के फंदे को गिनोगे तो एक दो तीन चार पाँच और छः, ये देखिए दो दो चार और दो छः, छः फंदे हम गिनेंगे। इसको एच के फंदे को हटा के पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः फंदे यहाँ पे दिख रहे हैं, तो इनके सेंटर में ये देखिए अभी हमें क्या करना है, किसी फंदे के नीचे से नहीं बल्कि ये तीन फंदे इधर, तीन फंदे इधर, इनके बीच में जो जगह है देखिए यहाँ पे छः, छः लाइन नीचे हम जाएंगे, ठीक है। यहाँ से मैं काउंट करके दिखा रही हूँ, एक दो तीन चार पाँच और छः। देखिए यहाँ पे हमारी छठी, अ, जो होल है वो आ रहा है, तो छठे होल से हम ऐसे देखिए फंदा निकालेंगे, ऐसा लंबा फंदा निकालना है हमें, ठीक है। फिर पहला फंदा बुनेंगे, ठीक है। फिर उसी होल से दूसरा फंदा निकालेंगे, ये देखिए इसे भी हम इस तरीके से सिलाई की हेल्प से लंबा खींचेंगे, फिर दूसरा फंदा बुनेंगे ऐसे। उसी होल से तीसरा फंदा निकालेंगे ऐसे, उसके बाद तीसरा फंदा हम यहाँ से बुनेंगे। फिर इसी होल से हम चौथा फंदा निकालेंगे ऐसे, फिर चौथा फंदा हम सीधा बुनेंगे। फिर इसी होल से पांचवा फंदा हम निकालेंगे ऐसे, फिर पांचवा फंदा हम सीधा बुनेंगे। देखिए फिर इसी होल से छठा फंदा हम निकालेंगे ऐसे, फिर हम छठा फंदा सीधा बुनेंगे। ये देखिए इस तरीके से हो गया। अब देखिए लास्ट में हमारे यहाँ पे दो, चार और ये देखिए पाँच, ठीक है, एच के फंदे को मिला के छः फंदे हैं। सेम जितने फंदे हमारे यहाँ हैं इतने फंदे हमारे यहाँ पे भी हैं। तो देखिए छः फंदे हैं एच के फंदे को मिला के। तो ये छः फंदे हम इस तरीके से सीधा सीधा बुन के कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए तो ये हमारी फिफ्टींथ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है और ये हमारी सिक्सटींथ रो है, सोलहवीं लाइन है। तो देखिए सोलहवीं लाइन को हमें क्या करना है, बैक साइड से इस तरीके से पहले हम शुरू के जो छः फंदे हैं ये उल्टे उल्टे बुन लेंगे ऐसे। ये देखिए एक एच का फंदा है और पांच फंदे उल्टे बुने। उसके बाद हमें क्या करना है, धागा बैक करना है, एक बुना हुआ और एक नीचे से निकाला हुआ। ये देखिए ठीक है, इन दो का एक करेंगे ऐसे, फिर से एक बुना हुआ और एक निकाला हुआ, दो का एक करेंगे ऐसे, फिर से एक बुना हुआ और एक निकाला हुआ, दो का एक करेंगे ऐसे, एक बुना हुआ एक निकाला हुआ, दो का एक करेंगे ऐसे, फिर से एक बुना हुआ और एक निकाला हुआ, दो का एक करेंगे ऐसे। ये देखिए एक बुना हुआ और एक निकाला हुआ, दो का एक करेंगे ऐसे। ये देखिए, और फिर धागा आगे करके ये छः फंदे हैं ये हम उल्टे बुन लेंगे। देखिए पांच फंदे डिज़ाइन के हैं और एक फंदा एज का है, तो हम ये बैक साइड से उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेंगे। देखिए ये हमारी सोलहवीं लाइन कंप्लीट हो गई है और ये हमारा डिज़ाइन भी कंप्लीट हो गया है। काफ़ी सुंदर डिज़ाइन है और लुक वाइज ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। देखिए यही जो सिक्सटीन रो है इन्हें आप रिपीट करते हुए जाएंगे तो देखिए इस तरीके का हमारा ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन बन के रेडी हो जाएगा। देखिए बिल्कुल सेम डिज़ाइन बन के रेडी हो गया है, काफ़ी सुंदर डिज़ाइन है। आप चाहें तो देखिए ये बीच वाला प्लेन बुन सकते हैं, उसके बाद जो ये डिज़ाइन है ये सेकंड कलर से भी आप डाल सकते हैं, तब भी ये डिज़ाइन काफ़ी सुंदर लगेगा। छोटे बच्चों के लिए आप इसका ड्रेस बना के रेडी कर सकते हैं। ये देखिए काफ़ी सुंदर डिज़ाइन है, सिक्सटीन रोज़ का रिपीट पैटर्न है और देखिए डिज़ाइन सिर्फ चार लाइन में ही था, तो बिल्कुल ईजिली ये बन के रेडी हो जाता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया, बताने का तरीका पसंद आया, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.